Process of formal education के एट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। Enrolment, curriculum, classroom instruction, assessment and evaluation, grade advancement, specialization, higher education, degree attainment and graduation. आज का जो मेरा टॉपिक है वो Formal education के third part process of formal education से रिलेटेड है। अगर आपने अभी तक Formal education की मेरी पहली दो वीडियोस को नहीं देखा तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लाजमी तौर पर जाकर उसको चेकआउट कर लीजिएगा, ताकि आपको वन बाय वन प्रोसेस की समझ आ सके कि आज हमारी थर्ड वीडियो कहाँ जाकर पहुँची है। और इस प्रोसेस को भी मैं यही कहूँगी कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने इसके किसी भी पार्ट को स्किप नहीं करना। वन बाय वन हर एक प्रोसेस को इंडिविजुअली जो है वो मैं डिफ़ाइन करूँगी ताकि आपको किसी भी तरह की मुश्किल ना हो समझने में और हर पॉइंट को आप अच्छी तरह से क्लियर कर सकें और अपने एग्ज़ाम्स में भर भर के लिख सकें, अपने नोट्स को अच्छी तरह से पूरा कर सकें। और एक बात जो मैं अपनी हर वीडियो में कहती हूँ कि रटा लगाने से बेहतर है या बार बार याद करने से बेहतर है कि आप अपने कंसेप्ट को क्लियर कर लें। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर होगा तो आप उसको ख़ुद अपनी वर्डिंग में भी लिख सकेंगे। चलें अब हम अपनी वीडियो का बाकायदा स्टार्ट लेते हैं। सबसे पहला जो हमारा प्रोसेस है वो है इनरोलमेंट। इनरोलमेंट को उर्दू में हम अंदराज कहेंगे। Students enter the formal education system by enrolling in an institution such as schools or universities. Formal education का सबसे पहला प्रोसेस इनरोलमेंट होता है। किसी अदारे में दाखिला एडमिशन लेकर बाकायदा तालीमी निज़ाम में दाखिल होने को इनरोलमेंट कहते हैं। और ये Formal education का समझ लें कि हमारा फ़र्स्ट स्टेप होता है कि हम जब किसी अदारे में, किसी सिस्टम में दाखिल होंगे तो हमारा आगे का प्रोसेस स्टार्ट होगा ना कि हमने Formal education कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप आगे लेनी है। और आपने इन स्टेप्स को मिस नहीं करना। अगर आप सिर्फ इनके पॉइंट्स भी याद कर लेंगे और इनके कंसेप्ट को समझ लेंगे तो एग्ज़ाम्स में आपको मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी से कहती हूँ कि आपको हंड्रेड परसेंट जितने भी इस क्वेश्चन के मार्क्स होंगे आपको पूरे के पूरे मिलेंगे। और अगर आपको कहीं किसी जगह पे एम सी क्यूज़ भी आ जाते हैं तो एटलीस्ट आपको ये पॉइंट्स याद होने चाहिए कि वन के बाद दूसरा पॉइंट कौन सा है, टू के बाद थर्ड पॉइंट कौन सा है। Second process of formal education is curriculum. Formal education follows a predetermined curriculum outlining the subjects and topics students will study at each level.
सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि करिकुलम हम निसाब को कहते हैं। वो निसाब जो आप स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, जहाँ कहीं भी आप Formal education के लिए जब जाते हैं तो आपके, आपको एक बाकायदा सिस्टम में रहकर एक निसाब दिया जाता है। जैसे physics, chemistry, bio, Urdu, English, इस्लामियात, जनरल नॉलेज, इन्वायरमेंटल स्टडीज़, जो भी आपके सब्जेक्ट्स होते हैं, जो वो बुक्स जो आप डेली पीरियड वाइज पढ़ते हैं, वो आपका करिकुलम होता है। सेकंड प्रोसेस में हमारे पास करिकुलम ही आता है जब आप अदारे में, इंस्टीट्यूशन में इंटर हो जाते हैं, जब आपकी इनरोलमेंट हो जाती है तो वहाँ पर एक प्रॉपर सिस्टम में बाकायदा एक करिकुलम के तहत आपको Education हासिल करनी होती है। ऐसा नहीं होता कि आप अपनी मर्ज़ी से पढ़ना शुरू कर देते, नहीं मुझे ये सब्जेक्ट पसंद नहीं है तो मैं ये वाला सब्जेक्ट छोड़ देता हूँ और सेकंड पीरियड वाला सब्जेक्ट ले लेता हूँ। नहीं, आपको जो आपका टाइम टेबल एक प्रोवाइड किया हुआ होता है स्कूल वालों ने, वो आपको फॉलो करना होता है। अगर आपको पसंद है कि नहीं है, आपने उसको पढ़ना ही पढ़ना है। वो एक करिकुलम होता है और एक बाकायदा सिस्टम में करिकुलम अगर नहीं होगा तो मैं, मैं पर्सनली ये जो है वो मेरा ओपिनियन ये है कि आप जो है वो अच्छे तरीके से स्टडी हासिल नहीं कर सकते। ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है हमारा। Third process is classroom instruction. Trained educators deliver lessons in classrooms, providing information, guidance, and facilitating discussions to help students understand the material. Classroom की हदायत। जब हमारी इनरोलमेंट हो गई, हमारा करिकुलम डिसाइड हो गया, तो अब उसके बाद हमारी क्या आ जाती है, क्लासरूम। जब आप एक करिकुलम को फॉलो करते हैं, इस निसाब को, करिकुलम को गाइड करने के लिए एक बेहतरीन टीचिंग स्टाफ मौजूद होता है जो प्रॉपर ट्रेनिंग से, तरतीब से वन बाय वन हर सब्जेक्ट को कंप्लीट करता है और स्टूडेंट्स की रहनुमाई करता है और करिकुलम को समझाने के लिए, अंडरस्टैंड करने के लिए हर तरह की सहूलत प्रोवाइड करता है। वो अभी आप सोच रहे होंगे टीचिंग स्टाफ, वो स्टाफ जो वो टीचर्स जो आपको हर सब्जेक्ट को इंडिविजुअली पढ़ाते हैं। ऐसा तो नहीं होता ना कि एक सब्जेक्ट है और एक टीचर है वो तमाम सब्जेक्ट्स पढ़ा रही है। नहीं, हर टीचर जो है वो अपने सब्जेक्ट में स्पेशल होती हैं या होते हैं। वो अगर कोई उर्दू पढ़ा रहा है तो कोई इंग्लिश पढ़ा रहा होगा, मतलब हर आदमी जो है वो अपने अपने सब्जेक्ट को इंडिविजुअली आपको गाइड कर रहे होते हैं। ऐसा नहीं होता कि आप स्कूल में इंटर हो गए हैं, आपके पास करिकुलम भी मौजूद है, लेकिन अब आपके पास टीचर जो है वो है ही नहीं है कोई आपको समझाने के लिए, आप जहाँ मर्ज़ी बैठ जाएं। नो, एक सिस्टम होता है, एक डिसिप्लिन होता है। क्लास को, क्लास में जो है वो हर क्लास को एक टाइम टेबल के साथ डिवाइड किया हुआ होता है। आपके six to seven eight periods होते हैं जिसमें आपने।
वन बाय वन अपने सब्जेक्ट्स को पढ़ना होता है और डिफरेंट टीचर्स आके आपको गाइड करते हैं और आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं और आपके टॉपिक्स को क्लियर करते हैं। Number four process of formal education is assessment and evaluation. Students' progress is assessed through various methods including exams, quizzes, projects and assignments. This evaluation helps measure understanding and proficiency. Students progress का अंदाज़ा मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लगाया जाता है, जिसमें मुख्तलिफ़ मेथड्स यूज़ होते हैं, जिसे हम एग्ज़ाम्स का मेथड भी कह सकते हैं, क्विज़ेस भी हो सकते हैं, प्रोजेक्ट्स भी आपके हो सकते हैं, असाइनमेंट्स वगैरह भी हो सकते हैं। स्टूडेंट्स के स्टडी लेवल और उनकी स्टडी प्रिपरेशन, उनके स्टडी कंसेप्ट को समझा जाता है, परखा जाता है। जब आपको टीचर्स पढ़ा देते हैं, आपको थ्री मंथ्स सिक्स मंथ्स के बाद फिर आपके एग्ज़ाम्स होते हैं, फिर उन एग्ज़ाम्स के थ्रू जो है वो आप आप देखा जाता है कि कौन सा स्टूडेंट जो है वो किस लेवल तक पहुंच गया है। एक टीचर को जो है वो एक गाइडेंस मिल जाती है कि वो अगर जो पढ़ा रही हैं बच्चों को समझ में आ भी रहा है कि नहीं आ रहा, बच्चे जो हैं वो इस लेवल तक पहुंच गए हैं कि अब हम उनको इससे नेक्स्ट लेवल तक पहुंचाएं। और कहीं कहीं जो है वो मंथली टेस्ट होते हैं, कहीं कहीं वीकली टेस्ट होते हैं। ये अब अब हर स्कूल का एक जो अपना अलग सिस्टम होता है, लेकिन तरीका जांचने का, तशख़ीस करने का एक मैं आपको कहूँ कि एक तरह से स्टूडेंट्स को परखने का, स्टूडेंट्स का जायज़ा लेने का वो एग्ज़ाम्स ही होते हैं। और वो एग्ज़ाम्स आपके किसी सूरत में भी हो सकते हैं, क्विज़ेस की सूरत में हो सकते हैं, आपके जो है वो प्रोजेक्ट्स की सूरत में हो सकते हैं, असाइनमेंट्स के थ्रू हो सकते हैं, ओरली हो सकते हैं, जिस तरह से भी हो जाएं। मेन मकसद ये होता है कि स्टूडेंट्स को देखा जाए कि उसका स्टडी लेवल कहाँ तक पहुँच गया है और वो इस काबिल है भी है कि नहीं कि वो नेक्स्ट लेवल तक पहुँचेंगे कि नहीं। Number five process is grade advancement. Based on their performance, students advance to the next level or grade indicating progression through the formal education system. और जब इनकी असेसमेंट के थ्रू इनकी कारकर्दगी को समझ लिया जाता है तो इनकी कारकर्दगी की बुनियाद पर स्टूडेंट्स को नेक्स्ट ग्रेड, क्लास, लेवल, आप जो भी कहें, में शिफ्ट कर दिया जाता है। Formal education में इसे तालीमी निज़ाम की तरक्की कहा जाता है कि स्टूडेंट्स एक लेवल से दूसरे लेवल में कामयाबी से पहुंच जाते हैं। Number six process is specialization higher education. In higher education, students often choose a specific field of study leading to a degree in a particular discipline.
हायर education या स्पेशलाइजेशन वो education होती है जिसमें स्टूडेंट किसी एक सब्जेक्ट में, किसी एक शोबे में कोई एक टॉपिक चूज़ करके इसमें महारत हासिल करते हैं, स्पेशलाइजेशन करते हैं, जिसके नतीजे में इन्हें डिग्री दी जाती है। Number seven process is degree attainment, degree का हसूल। Completion of the required course work and meeting academic standards results in the attainment of a degree or certification. और जब आप अपनी education को कंप्लीट कर लेते हैं और फिर एग्ज़ाम्स के थ्रू कामयाब भी हो जाते हैं, तो फिर आपको आपकी तालीम पूरे करने के नतीजे में एट the end degree या सर्टिफिकेट से नवाजा जाता है और इस तरह आप एक माशरे के पढ़े लिखे शहरी कहलाते हैं। ये डिग्री अटेनमेंट की जो बात हो रही है, ये जो स्पेशलाइजेशन की भी मैंने पिछले पॉइंट में बात की है, ये हमारी Formal education की बात हो रही है। Formal education हमारी कहाँ तक होती है? बैचलर डिग्री तक होती है। वहाँ तक हम जो है वो बाकायदा एक सिस्टम में रहकर बाकायदा एक प्रोसेस के थ्रू हम अपने स्टडी के फ़र्स्ट लेवल को जो है वो कंप्लीट करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे फ़र्स्ट लेवल ये है कि वन से आप टू में चले गए। नो, फ़र्स्ट लेवल ये कि पहले आप स्कूल से कॉलेज में गए और अब कॉलेज से आप आगे यूनिवर्सिटीज़ में जाएंगे। वो तो हमारी एक पोस्ट ग्रेजुएट जो है वो हमारी स्टडी स्टार्ट हो जाती है। अभी जो हम डिग्री का हसूल जो है हमारी जो हमारी सबसे फर्स्ट जो हमारी डिग्री होती है वो हमारी बैचलर की डिग्री होती है। अभी मेरा नेक्स्ट पॉइंट भी यही है, number eight point, graduation. At the end of the formal education journey, students graduate, marking the completion of their studies and often involving a ceremony to celebrate their achievements. और फिर Formal education के एंड पॉइंट पर हमारा ग्रेजुएशन लेवल होता है, जिसे हम कंप्लीट कर लेते हैं तो इसको एक अचीवमेंट की तरह सेलिब्रेट करते हैं। बैचलर डिग्री एक ऐसी डिग्री होती है जिसको जिसमें हम जो है वो हमारी एक ग्रेजुएशन हमारी कंप्लीट हो जाती है, जिसे हम कहेंगे कि एक तरह से हमारी स्टडी का हाफ पीरियड कंप्लीट हो जाता है। हम माशरे के एक पढ़े लिखे शहरी के तौर पर पहचाने जाते हैं। हम किसी भी जगह पर जाकर अपनी जॉब बहुत बड़े पैमाने पर नहीं भी अगर कर सकते तो फिर भी हम एक अच्छी जॉब कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़ों की हमें समझ आना शुरू हो जाती है। हमारे माइंड को बहुत सारे सब्जेक्ट्स के बारे में पता चल जाता है और फिर उसके बाद हम किसी एक सब्जेक्ट में आगे मास्टर करते हैं पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे पहुंच के, फिर उसके बाद हम उसमें स्पेशलाइजेशन करते हैं, फिर उसमें हम एम फिल करते हैं, पीएचडी करते हैं, फिर तो स्टडी आगे बढ़ती, जितना आप पढ़ेंगे वो बढ़ती ही जाएगी। बट अभी जो हमारा एक तरह से Formal education की हम बात कर रहे हैं, हमारा आज का टॉपिक वो है, तो वहाँ पर हमारा जो एंड पॉइंट आ जाता है वो हमारा ग्रेजुएशन आता है और इसके प्रोसेस का भी आखिरी पॉइंट यही है। और ये प्रोसेस फिर मैं बार बार आपको कहूँगी कि आपने इन प्रोसेस के किसी भी पॉइंट को मिस नहीं करना, किसी भी पॉइंट को स्किप नहीं करना। आपने अगर आप अंदर का याद नहीं भी कर सकते, कम अज़ कम आप अपना कंसेप्ट क्लियर करके आप इसके पॉइंट्स को अच्छे तरीके से रटा ही लगा लें, लेकिन आप लगा लें और ये आपको फॉरएवर लाइफ में काम आएंगे। और ये Formal education से रिलेटेड ये मेरा थर्ड पॉइंट, थर्ड समझ लें कि ये मेरी वीडियो है और आपने प्लीज़ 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 किसी भी वीडियो को स्किप नहीं करना। मैं बहुत मेहनत से, बहुत तवज्जो से और बहुत जगह से जो है वो आपके लिए ये तमाम चीज़ें कलेक्ट करती हूँ और फिर उसके बाद बनाती हूँ, उसको इजी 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 करके, ताकि आपको किसी न किसी तरीके से समझ में आ जाए।